हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। फ्रेंड बता दूं, जो इंडिया से Kuwait में आने के लिए सोच रहे हो और जो भी नया भाई Kuwait में आ गए हो उन लोगों के लिए बताऊंगा Kuwait में रहने में कितना खर्चा आता है, रूम किराया कितना है, खाने का खर्चा कितना होता है और कैसे आना चाहिए। अब कुछ भाई ऐसे हैं चार पाँच लाख रुपए कर्जा करके Kuwait में आते हैं कमाने के लिए। तो वीडियो को पूरा देखना। चलिए वीडियो की ओर।
जो लोग Kuwait में कमाने के लिए आते हैं और कर्जा करके आते हैं, इस टाइप के लोगों के लिए न्यूज़ है, क्योंकि Kuwait में अगर आते हैं जैसे कि तीन चार लाख अगर वीज़ा का खर्च करके आए हैं तो इतना खर्च करके आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये दिनार में कमा के उतारने से बहुत टाइम लग जाएगा और बहुत मेहनत करनी पड़ेगी इनको उतारने के लिए। अगर कहीं बाहर काम करते हैं तो कहीं भी, जैसे खादम की वीज़ा पे आते हैं, ढाई तीन लाख रुपए अगर खर्च करके आए हैं तो उतारना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बाहर कोई गारंटी नहीं कितने दिन काम चलेगा, महीने में कितना काम मिलेगा या फिर एक महीने के अंदर हर महीने कितने दिनार कमा लेंगे। Kuwait के अंदर अगर एक दिन की छुट्टी होती है महीने में तो दो तीन दिन पीछे जाता है आदमी। समझ लो अगर महीने में पाँच दिन की भी छुट्टी हो गई, पच्चीस दिन भराए हैं तो उन पाँच दिन वो दस दिन के बराबर खर्च हो जाएंगे, इतना घाटा जाता है Kuwait में अगर छुट्टी होती है तो। Kuwait में रहने का खर्च सत्तर दिनार से लेके सौ दिनार के बीच में Kuwait में खर्च हो जाते हैं। अगर कुछ भी जो रूम किराया और शाम का खाने का एक टाइम का इस वगैरह जोड़ें ये तो भी सौ दिनार, सत्तर दिनार से लेके सौ के बीच में हो जाते हैं महीने का। दूसरा दिन में खाने का अलग है, चाय नाश्ते का अलग है, ये सब अलग है, लेकिन इतना खर्चा अभी Kuwait के अंदर होता है महंगाई की वजह से लगभग सत्तर दिनार से लेके सौ दिनार तो खर्च होगा ही होगा रूम किराया और शाम को खाने का। तो जो लोग तीन चार लाख रुपए खर्च करके Kuwait में आते हैं, फिर उनका रहने खाने पीने का खर्च है, अगर छुट्टी आती है तो छुट्टी का एडजस्ट करना पड़ेगा, फिर जाके जो भी मंथली सैलरी बनती है उनमें से ये खर्च निकालना पड़ेगा, फिर बचत करनी पड़ेगी और फिर बचा के भेजना पड़ेगा अगर कर्ज करके आते हैं तो। लेकिन किसी कंपनी की वीज़ा पे कंपनी के अंदर ही काम करके आ, करने के लिए आ रहे हैं तो उनके लिए फ़ायदा है। खादम की वीज़ा से आ रहे हैं तो खादम कुवैती के घर पे ही काम करना पड़ेगा तो सही है। अगर कहीं भी जो इकामा कहीं का है और काम कहीं और करते हैं तो कोई गारंटी नहीं कितने साल चलेगा Kuwait में, कोई फ़ायदा नहीं है। वीज़ा निकलवाने से पहले इस टाइप से पहले ही सोच लें कि Kuwait में अगर आते हैं तो Kuwait में जिस कंपनी का वीज़ा निकाला गया है उस कंपनी का काम है या नहीं, वो काम चलाती है नहीं, ये पूछने से पता चल जाएगा कितनी सैलरी देगी। इस टाइप से सब कुछ पता करने के बाद ही उस कंपनी की वीज़ा पे आए। अगर खादम में आते हैं तो छोड़ दें कि ज़्यादा सैलरी मिलेगी। अगर ढाई तीन लाख खर्च करके आते हैं खादम की वीज़ा के ऊपर तो कर्जा उतारने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। कुवैती लोग Kuwait के अंदर खादम के लोगों को इतनी ज़्यादा सैलरी नहीं देते हैं। हाँ, ये बात है कि रहने खाने की सब व्यवस्था कुवैती के थ्रू होती है, लेकिन सैलरी कम होती है। किसी दुकान की वीज़ा पे आते हैं, दुकान पे काम करने के लिए और लगभग तीन चार लाख रुपए खर्च कर दिए शून की वीज़ा के दुकान पे काम करने के लिए, तो दुकान के अंदर भी दुकान पे पहले एक साल तो कम से कम इतनी सैलरी नहीं मिलेगी कि वीज़ा का कर्जा उतर जाए। सैलरी पहले कम मिलेगी, काम सीखने के बाद नॉलेज एक्सपीरियंस हो जाएगा, थोड़ी अरबी भाषा आने लगेगी, तभी जाके सैलरी ज़्यादा मिलेगी, बाकी पहले नहीं मिलती है इतनी। अगर किसी ने दुकान की वीज़ा निकलवाई है तो वो तो सस्ती मिल जाती है, इतना रुपये खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। एजेंटों के चक्कर में सबसे ज़्यादा खर्च होता है लोगों का kuwait में आने के लिए, लेबर वर्कर्स का। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि kuwait की आने वाली खबरें मिस ना हो।
तो फ्रेंड आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। आपका क्या विचार है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।